Buddhist architecture is one of the earliest architecture of India यह architecture में हमको तीन important element दिखाई देते हैं सबसे पहले विहारा जहां पर order of monk, order of nuns रहा करता था यह विहारा एक बड़ा complex होता था जैसे अजन्थ था में हम लोग को more than 200 caves दिखाई दिये है वैसे हमारे पास बाग के उस है मध्या प्रदेश में, thereafter even बामियान के अफगानिस्तान में यहां पर यह monks आके रहते थे, तो rocket keys हुआ करते थे रॉक में ultimately फिर बड़े-बड़े यह लोग keys बना करते थे by chisel and hammer thereafter इसी में आपको prayer भी करनी पड़ेगी, तो prayer के लिए आपको prayer hall लगेंगे that is basically your chaitya, तो chaitya जो basically prayer hall हुआ करता था यहां पर आके बुद्धिस्मौंग क्या करेंगे, prayer करेंगे, अगर यहां पर आपको बीच में statue दिखाई दे रहा है तो महायान statue नहीं है, तो फिर ही नयान and finally ultimately हमको दिखाई देता है that stupa is there, stupa is basically associated with buddhism या फिर buddha himself, buddha के कुछ body part आपको stupa के नीचे आपको stupa के नीचे आपको stupa के नीचे buried दिखाई देंगे